प्याज की महाराष्ट्र की मंडियों में आवक बढ़ गई है। जहां कुछ हजार क्विंटल की आवक होती थी, वहां पर अब एक दिन में ही एक लाख क्विंटल तक प्याज बिकने के लिए आ रहा है। आवक बढ़ने की वजह से दाम गिर गया है। सरकार निर्यात बंदी करके यही चाह रही थी और यही हो रहा है। इसी सप्ताह 25 जनवरी को सोलापुर मंडी में रिकॉर्ड एक लाख चवालीस हजार आठ सौ एक क्विंटल प्याज की आवक हुई। इससे पहले सोलापुर मंडी में 23 जनवरी को अट्ठानवे हजार पाँच सौ छिहत्तर क्विंटल प्याज की आवक हुई थी, जबकि 20 तारीख को सतहत्तर हजार एक सौ उनहत्तर क्विंटल प्याज बिकने के लिए आया था। किसानों का कहना है कि सोलापुर में इतनी आवक हो रही है कि वहां प्याज मंडियों में रखने की जगह नहीं बची है। इतनी आवक है कि इन तीनों दिनों में न्यूनतम दाम सिर्फ एक रुपये किलो रहा, मतलब कि एक सौ रुपये प्रति क्विंटल। अगर हम 20 से 25 जनवरी तक की आवक देखें तो सोलापुर मंडी में सिर्फ एक सप्ताह में ही रिकॉर्ड तीन लाख बीस हजार पाँच सौ छियालीस क्विंटल प्याज की आवक हो चुकी है। बाजार के जानकारों का कहना है कि इतनी आवक कभी नहीं होती थी। यहाँ प्याज बेचने के लिए आने वाले वाहनों की लंबी लाइन है। ज्यादा प्याज बिकने आने की वजह से दाम बेहद कम मिल रहा है। अब किसान सरकार से अपील कर रहे हैं कि अगर प्याज की खेती बचानी है तो जल्द से जल्द एक्सपोर्ट खोल दिया जाए। वर्तमान में खरीफ सीजन का प्याज आ रहा है, जिसे स्टोर नहीं किया जा सकता, क्योंकि इसमें सड़न तेजी से लगती है। इसे किसान अपने घर ज्यादा दिन नहीं रोक सकते। एक एक किसान परिवार के पास औसतन 150 से 200 क्विंटल प्याज होता है। इतना प्याज वो घर पर नहीं रख सकते और स्टोर होता नहीं है। आपको बता दें कि स्टोर किया जाता है रबी सीजन का प्याज जो अभी मार्च के बाद खेतों से निकलना शुरू होगा। इसलिए वर्तमान समय में किसान मजबूर हैं प्याज तुरंत बेचने के लिए, इसलिए आवक बढ़ गई है। आवक जितनी अधिक रहेगी उतना ही दाम कम रहेगा। ऐसे में किसानों की इसी मजबूरी का फायदा ट्रेडर उठा रहे हैं। महाराष्ट्र के प्रमुख प्याज उत्पादक जिलों में सोलापुर का नाम भी शामिल है। यहाँ प्याज की बड़ी मंडी है। इसमें 25 जनवरी को न्यूनतम दाम 100, अधिकतम 1775 और औसत दाम 700 रुपये प्रति क्विंटल रहा, जबकि 23 जनवरी को न्यूनतम दाम 100, अधिकतम 2200 और औसत दाम 1100 रुपये प्रति क्विंटल रहा। इसी प्रकार 20 जनवरी को भी न्यूनतम दाम 100 रुपये ही रहा। हालांकि अधिकतम दाम 2300 और औसत दाम 1300 रुपये प्रति क्विंटल रहा। किसानों का कहना है कि अगर निर्यात बंदी का फैसला वापस नहीं हुआ तो उन्हें और नुकसान होगा। दाम इतना कम हो चुका है कि लागत भी नहीं निकल पा रही है। Bureau report, Market Times TV.